हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपना और अपनों का ख्याल रख रहे होंगे। आज हम आपके लिए रीडिंग लेकर आए हैं कि आपके पर्सन जो है आपको ट्रू लव करते हैं या सिर्फ जो है अट्रैक्शन है, लस्ट है, ठीक है, वो हम देखने वाले हैं। तो हमारे पास दो पाइल हैं। फर्स्ट पाइल अगर आपके इनिशियल इसमें आते हैं तो ये पाइल आपके लिए है। सेकंड पाइल पिंक पाइल अगर आपके इनिशियल इसमें आते हैं तो ये पाइल आपके लिए है, ठीक है। आप वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हैं। तो चलिए गाइस, फर्स्ट पाइल की रीडिंग करते हैं और देखते हैं कि क्या आपके पर्सन जो हैं आपसे ट्रू लव करते हैं। देखिए गाइस, कम्युनिटी। तो चलिए शॉर्ट में रीडिंग करने वाले हैं, देखते हैं कि क्या कुछ निकल कर आता है। देखिए, मैंने आपके सामने सारे कार्ड रख दी हैं। आपके पर्सन के साइन कोई भी हो सकती है, बारह राशियों में से कोई भी साइन हो सकती है, सभी बारह राशियों के लिए है। मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है गाइस कि आपकी मैरिज हुई, कुछ लोगों की यहाँ पर लव मैरिज दिखाई दे रही है, कुछ लोगों की अरेंज मैरिज भी दिखाई दे रही है। मुझे मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन ने आपको लाइक किया था, लेकिन आपको आपके पार्टनर के फैमिली ने बिल्कुल भी आपको पसंद नहीं किया। यहाँ पर वेल्दी मैन का आप कार्ड देख रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर आपके फादर इन लॉ ने या आपके जेठ देवर जो भी हैं उन्होंने आपको बिल्कुल भी लाइक नहीं किया, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। और आपकी शादी हुई तब से ही आपकी लाइफ में प्रॉब्लम चलना शुरू हो गई। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन जो है वो फंस गए हैं, अभी बहुत उदास हैं, बहुत निराश हैं। यहाँ पर मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन ने या आपने विश मांगी थी कि मुझे ऐसा पार्टनर चाहिए, वैसा पार्टनर चाहिए, वो सारी क्वालिटीज़ आपने इनमें देखी या उन्होंने आप में देखी, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और मुझे यहाँ पर यह भी दिखाई दे रहा है गाइस कि आप जो है काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हैं कि आपके पर्सन जो है आपके लिए बदले, लेकिन आपके पर्सन उदास हैं। क्यों उदास हैं? देखिए यहाँ पर कम्युनिटी का, वो कम्युनिटी से थोड़ा सा जो है डर रहे हैं क्योंकि वो सभी की बात सुनते हैं। कम्युनिटी क्या कहेगी, यानी कि सोसाइटी जो है वो क्या कहेगी, अगर वो अपने फैमिली मेम्बर्स की बात नहीं मानते हैं तो ये सोच रहे हैं कि जो सोसाइटी है वो मुझे क्या बोलेगी, ठीक है। मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन स्टार्टिंग से ही अपनी फैमिली की बात सुन रहे हैं, उन्होंने लाइक तो किया आपको, ठीक है, और उसके बाद से जो है आपके पर्सन अपने फैमिली मेम्बर्स की बात सुनते चेंज हो गए पूरी तरह से। जैसे शादी के टाइम थे वैसे नहीं रहे, बिल्कुल चेंज आ गया उनमें, मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और अभी वो बिल्कुल आप अपने आप को बंधा हुआ फील कर रहे हैं। उनको ऐसा लगता है कि मैं जेल में फंस गया, क्यों मैंने इनकी बात सुनी, मैं जेल में फंस गया हूँ, ऐसा वो सोच रहे हैं। देखिए यहाँ पर क्लियर कट कार्ड बता रहे हैं, लेकिन ये सोच रहे हैं कि कब मेरा अच्छा भाग्य शुरू होगा। इसके जस्ट ऊपर ही देखिए, ये देखिए, ये सोच रहे हैं कि मेरा अच्छा भाग्य कब शुरू होगा, जब मेरी लाइफ में खुशियां आएंगी, ठीक है। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि वो उन खुशियों का वेट कर रहे हैं कि कब मैं इस परिस्थिति से बाहर निकलूं, कब मेरी लाइफ में खुशियां आएं। कुछ केसेस में मुझे यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है कि आप काफ़ी हार्डवर्क कर रहे हैं। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप अपने काम में बिजी रहते हैं, किसी तरह से इस सिचुएशन से बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं, अपने आप को इस परिस्थिति से बाहर निकालने की कोशिश कर रहे हैं, दुखों को भुलाने की कोशिश कर रहे हैं। आप काफ़ी जो है बिजी रहते हैं अपने वर्क में, कोई वर्क फ्रॉम होम करते होंगे या फिर जो है आप कोई जॉब करते होंगे, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। यहाँ पर किसी किसी के पार्टनर ने तो क्या किया कि जो है कोर्ट केस भी डाल दिया है। मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि आपसे तलाक के लिए उनके पेरेंट्स ने उनको मजबूर किया। और मुझे यहाँ पर कुछ केसेस में ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर ने आपके ऊपर केस भी कर दिया है। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि तलाक के लिए जो है केस डाल दिया है, मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है। यहाँ पर मैं ये भी देख पा रही हूँ कि वो सोच तो रहे थे कि कभी मेरा भाग्य बदलेगा, लेकिन वन टू टू परसेंट लोगों के पार्टनर ने तो ऐसा किया है। बाकी के जो हैं वो मुझे यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है कि वो वेट कर रहे हैं कि कब मेरा अच्छा समय शुरू होगा, कब मेरा अच्छा समय शुरू होगा, कब मैं इस परिस्थिति से बाहर निकलूंगा और कब मैं अपने पार्टनर की तरफ जाऊंगा और कब मेरी ज़िंदगी में खुशी आएंगी, ऐसा वो सोच रहे हैं। यहाँ पर वेट बहुत ज़्यादा चल रहा है। कुछ लोगों के लाइफ में तो डिवोर्स तक की नौबत आ गई है, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन पहले आपको बहुत ज़्यादा लाइक करते थे, बहुत ज़्यादा प्यार करते थे, लेकिन सिचुएशन कुछ ऐसी जो है पलट गई, यानी कि आपकी लाइफ में यू टर्न आया और जिसकी वजह से सब कुछ उथल पुथल हो गया। और वो किस कारण हुआ, क्योंकि इनके पेरेंट्स जो हैं वेल्दी मैन यहाँ पर देख सकते हैं, उनके पास काफ़ी फाइनेंस है, उसकी वजह से आपके पर्सन की लाइफ को पूरी तरह से एक अंधकार में डाल दिया इन्होंने, ठीक है, और आपकी लाइफ को, ठीक है। कहने का मतलब है कि आप दोनों की लाइफ को इन्होंने जो है अंधकार में बना दिया, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। लेकिन ये चेंज तब आएगा जब आपके पर्सन ये सोच रहे हैं कि कभी मेरी ज़िंदगी में अच्छा समय शुरू होगा, डिवाइन टाइम का वेट कर रहे हैं कि कभी तो वो दिन आएगा जिस दिन मेरी लाइफ में खुशी आएंगी, उस दिन का वो वेट कर रहे हैं। वैसे वो आपको चाहते हैं, प्यार करते हैं, ऐसी बात नहीं है, लेकिन फैमिली के प्रेशर में आकर के और सोसाइटी के उसमें कि भाई सोसाइटी क्या कहेगी मुझे, ठीक है, मैं अपने पेरेंट्स का साथ नहीं दूंगा तो सोसाइटी मुझे जो है थूकेगी, और ये नहीं समझ रहे कि जिस पर्सन से तुमने शादी की थी उसको तुम छोड़ सकते हो तब सोसाइटी क्या कहेगी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर कुछ सिचुएशन ऐसी जो है चेंज हो गई कि सब कुछ बदल दिया आपकी लाइफ का। जो आप एक दूसरे को विश कम ट्रू देखते थे ना, वो सब कुछ चेंज हो गया आपकी लाइफ में, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। लेकिन खुशी आएंगी गाइस, आपके पर्सन फिर से चेंज होंगे, वही खुशियों की बाहर आएगी, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। अभी हम इनके लिए थोड़े से जो है लव मैसेज भी देख लेते हैं, आपके लिए क्या आपके पर्सन कहना चाह रहे हैं। देखिए, ये कह रहे हैं कि आप हर रोज मेरे चेहरे पर स्माइल लेकर आते थे, ठीक है। आप उनके अंदर के थॉट्स को भी रीड कर लेते हैं, इतना ज़्यादा डीप कनेक्शन आप दोनों का है। आप हर वो काम कर सकते हैं जिनसे आपके पर्सन को खुशी मिले, इसलिए वो खुश हो रहे हैं कि आप मुझे इतने अच्छे पार्टनर मिले, ऐसा वो कहना चाह रहे हैं। Thanks for watching, till next video, take care, bye bye. Hello pile number two, जिन्होंने पाइल नंबर टू को चुना है उसकी हम रीडिंग देखेंगे कि आपके पर्सन जो है आपसे प्यार करते हैं या सिर्फ अट्रैक्शन है, ठीक है। तो आप मेरे साथ बने रहिए और चलिए देखते हैं। फटाफट हम कार्ड निकाल लेते हैं, ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं करेंगे, ठीक है। देखिए सारे ही कार्ड बड़े साफ-साफ बता रहे हैं, मैच्योर वुमेन। देखिए यहाँ पर दो पर्सन इन्वॉल्व हैं। यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि आपकी लाइफ को ख़राब करने में दो लोगों का रोल है, एक तो मेन मेल और एक यहाँ पर ये लेडी दिखाई दे रही है, ठीक है। यहाँ पर ये दो पर्सन हैं, चाहे ये आपके father in law mother in law हो सकती हैं या आपके जेठ देवर हो सकते हैं, कोई भी हो सकती हैं जो आपकी लाइफ में प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपकी शादी हुई तब से, से इस लेडी ने आपकी खुशियों में आग लगाना शुरू कर दिया था, आपके पर्सन को पूरी तरह से बदल दिया। कुछ जो कसर रह गई थी, यानी कि कोई कमी रह गई थी चेंज होने में आपके पर्सन को, तो इस पर्सन ने आपके पार्टनर को पूरी तरह से बदल दिया। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन ने या आपने विश मांगी थी कि मुझे ऐसा पार्टनर चाहिए, क्योंकि यहाँ पर ये विश का है, विश फुलफिलमेंट का।
कि आपको जो है ऐसा पार्टनर चाहिए। आपकी खुशियाँ पूरी भी हुई, आप लोगों की शादी भी हुई, कुछ लोगों की एंगेजमेंट मैरिज के टाइम से ही ये लोग नाखुश थे, लेकिन शादी तो हो गई। यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि आप लोगों की अरेंज मैरिज हुई है। यहाँ पर मुझे ये भी दिखाई दे रहा है कि वैसे आप लोग पहले से एक दूसरे को जानते होंगे, प्यार करते होंगे, लेकिन वही अरेंज मैरिज मुझे दिखाई दे रही है। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि ये पर्सन जो है ना, यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है, यही पर्सन तीन जगह चार जगह है, ठीक है। इस पर्सन ने आपके पार्टनर की लाइफ को पूरी तरह से तबाह कर दिया। देखिए, हर बात को इनसे शेयर करो जाकर के, इन जनाब से आपके पर्सन आप अपनी हर बात को शेयर करते हैं, वरना उनको वहाँ पर एंट्री नहीं मिलती, ठीक है। कहने का मतलब है कि आपके पर्सन अगर उनसे आपके बारे में, अपने बच्चों के बारे में चुगली चाटे करना, बैक बाइटिंग करना अगर वो नहीं करते हैं तो ये पर्सन जो है आपके पर्सन को घास भी नहीं डालता, ठीक है। यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि आप दोनों एक दूसरे से बेहद प्यार करती है, ये पर्सन बहुत अच्छे से जानता है और इसीलिए इसने आग लगाई आपके जीवन में कि ये लोग इकट्ठे कैसे रह रहे हैं, कैसे प्यार कर रहे हैं एक दूसरे से, ठीक है। यहाँ पर लवर का कार्ड है, आप लोगों में अट्रैक्शन अटैचमेंट बहुत ज़्यादा है, आप एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते हैं, ये भी उसको पता है और इसीलिए उसने आपकी ज़िंदगी को तबाह करने की ठान ली। यहाँ पर डिस्पेयर, फिर से आपके पर्सन उदास होकर के, निराश होकर के बैठे हुए हैं कि मैं करूँ तो क्या करूँ। अगर इस पर्सन की नहीं सुनता है तो फैमिली मेम्बर्स रह गए उसके, ठीक है, वो उनको घर में नहीं रहने देंगे। दूसरी बात, अगर वो इनकी नहीं सुनता है तो फिर आपके साथ में आता है तो ये वहाँ से जो है उसको बेदखल कर देंगे ज़मीन जायदाद से। दूसरा, अगर वो वहाँ पर रहते तो आप जो है उनसे दूर होती हैं, इसलिए ये पर्सन जो है बहुत उदास हो रहा है, बहुत निराश हो रहा है, अपने आप में जो है बहुत ही निराशा के भाव लिए बैठा हुआ है कि अब मेरी ज़िंदगी में कुछ बचा ही नहीं है, ठीक है। यहाँ पर ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इस पर्सन के पास फाइनेंशियली स्टेबिलिटी है, ग्रोथ है इसकी, लोग इसकी बातों को सुनते हैं, इसके पास अच्छा खासा अपना घर है, काफ़ी अच्छी जो है प्रॉपर्टी है इसके पास में। यहाँ पर यही पर्सन जो है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हाउस और ये बैड हेल्थ, इस पर्सन की हेल्थ अभी फ़िलहाल जो है ठीक नहीं चल रही है, बहुत ही ख़राब चल रही है, मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। लेकिन ये चैन से जीने वाला कहाँ है, ना तो किसी को जीने देगा ना खुद जिएगा, ठीक है, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। आप देख सकते हैं कि हाउस और बैड हेल्थ, इन इसकी तबीयत अभी फ़िलहाल जो है ख़राब चल रही है, लेकिन आपके पर्सन के ऊपर इसका पूरा कंट्रोल अभी भी है, ठीक है। जिस दिन ये दुनिया से उठ जाएगा उस दिन तो शायद हो सकता है कुछ ठीक हो जाए, लेकिन ये लेडी बा, बाकी बचेगी फिर, ये लेडी भी तो है ना जो आपकी शादी से ही इसने जो है आपकी लाइफ में धुआं उठा रखा है, ठीक है। थोड़ा सा शांति होती है तो ये अपना जो है अपने हुस्न से जो है बर्बाद कर रही है सबको, यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है। और ये लेडी जो है बाज आने वाली नहीं है, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि जब तक ये लोग आपकी लाइफ से परमानेंट नहीं हटेंगे तब तक आपकी लाइफ में खुशियाँ नहीं आएंगी। आप और आपके पर्सन एक दूसरे को बेहद प्यार करते हैं, लवर का कार्ड है यहाँ पर, ठीक है। और इसीलिए मैं बताना चाहूँगी कि ये दो पर्सन है जो आपकी लाइफ को तबाह कर रहे हैं, ठीक है। आपके पर्सन चाहते तो हैं, लेकिन यहाँ पर देखिए डिस्पेयर, उदास होकर निराश होकर के बैठे हुए हैं कि कब मेरी ज़िंदगी में खुशी आएंगी। तो गाइस आप वेट करिए अपनी ज़िंदगी की खुशियों का। जब तक ये पर्सन यहाँ पर हैं तब तक तो मुझे नहीं लगता कि आपकी लाइफ में कोई खुशी आएगी। दो चार दिन आती भी होगी दरवाजे पर तो चली जाती होगी, ठीक है। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। ये लोग देखिए फॉल्स पर्सन, ये लोग फॉल्स पर्सन है, लेकिन आपके पर्सन को समझ नहीं आ रहा। देखिए यहाँ पर एक पुरुष खड़ा है, यहाँ पर एक लेडी है और यहाँ पर भी सेम सिचुएशन दिखाई दे रही है, ये पर्सन और ये लेडी, ठीक है। यहाँ पर फॉल्स पर्सन है, ये लोग मुखौटा पहनकर बैठे, देखिए आप देख सकते हैं फॉल्स पर्सन। ये लोग आपकी लाइफ को तबाह कर रहे हैं, लेकिन आपके पर्सन की आंखों पर पट्टी बंधी हुई है, इनके अपने प्यार की पट्टी बांध रखी इन्होंने, इनके सामने चिकनी चुपड़ी बातें करती हैं और आपके पर्सन को तबाह करने लग रहे हैं, लेकिन आपके पर्सन के माइंड से इनकी बातें हटती नहीं है। ये फॉल्स पर्सन है, ये बेवकूफ़ बना करके, उल्लू बना करके आप लोगों की लाइफ को खराब कर रहे हैं, ठीक है। और ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये कार्ड कह रहे हैं, ठीक है। आप तो काफी हार्डवर्क कर रहे हैं, अपना लगे हुए हैं, बिजी हैं अपने काम में। तो गाइज अभी हम देखते हैं कि आपके पर्सन जो हैं वो आपको क्या कहना चाहते हैं। आप वेट कर रहे हैं काफी टाइम से कि कभी तो सब कुछ ठीक हो जाए, लेकिन मुझे यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है कुछ भी। लेकिन इस पर्सन की हेल्थ तो खराब है। देखो भगवान चाहे तो आपको खुशियां मिल जाएं, तो शायद नसीब हो जाए तो ठीक है। वैसे आप दोनों एक दूसरे को बहुत चाहते हैं, ऐसी बात नहीं है। चलिए देखते हैं। आपको बहुत ही अच्छा पर्सन देखते हैं आपके पर्सन ऐसा कह रहे हैं कि you are just such a nice person. देखिए जब आप लोग इकट्ठे नहीं हुए थे तब ये शायद अपने लाइन पर सही नहीं चल रहे थे। कुछ मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि फ्लर्टी टाइप के नेचर के होंगे आपके पर्सन, इसीलिए जो है मुझे यहाँ पर एक कार्ड मिला है। और आपके आने के बाद में इनमें बहुत ज़्यादा बदलाव आए हैं, ऐसा भी कह रहे हैं कि मैं बहुत ज़्यादा बदल गया हूँ। देखिए आपका हाथ पकड़ने से इनको इतनी ज़्यादा खुशी मिलती है कि और किसी चीज़ से इनको खुशी नहीं मिलती है, ऐसा कह रहे हैं। देखिए आपके बात करने का तरीका, आपके मुस्कुराने का तरीका और जो है आपके हंसने का, और आप जो चीखते चिल्लाती हैं उनके ऊपर, तो इनसे भी जो है उनका हर्ट मेल्ट होता है। ऐसा गहरा असर आप उनके ऊपर छोड़ते हैं कि वो पूरा जो है पिघल जाते हैं। कहने का मतलब है कि आपकी बातों का उनके ऊपर इतना गहरा असर होता है कि उनके हर्ट को जो है मेल्ट कर देता है, ठीक है। तो समझ लीजिए कि कितना गहरा प्यार है, क्योंकि लवर का कार्ड है यहाँ पर, तो अट्रैक्शन अटैचमेंट आप लोगों में बहुत ज़्यादा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ये लोग जो है ना, ये आपकी लाइफ को तबाह कर रहे हैं। तो आप अपने पर्सन पर शक मत कीजिए, ये इनके कंट्रोल में है, इसी वजह से ऐसा कर रहे हैं, ठीक है। Thanks for watching, till next video, take care, bye bye.